शादी छोटे बड़े बहुत से रस्मों से बना एक बेहत खुबसूरत शुबारंब है ये अपने सभी करीबी और सगे संबंधियों को न्योता देते वक्त हम अकसर कहते हैं कि सिर्फ शादी में मौजूद नहीं होना बल्कि आपने शादी करवानी है मैंने और मेरे फियांसे ने सोचा ये शादी दो दिलों का मिलन होगा पर आमें मिले कुछ ऐसे रिष्टे जिन्होंने परशाय की तरह साथ में भाया ये सोनू भाया घर के कामकाज हो या शादी के गहने मुस्कुराते हुए हर जीज का ध्यान रखने में बिलकुल अपने नाम पे गए है एक्तम खैरा सोना बुआ के अधभुद सुझाव की वजह से दादा जी का आशिरवाद भी हम तक खुशी के आसू बन कर आपोंचा इंद्र धनुष के साथ रंगों की तरह कुछ करीबी रिष्टों ने हमारी खुशियों को आस्मान के उचाईयों तक पहुँचा दिया धेर सारा प्यार और आशिरवाद देने हमें मिली नई दादी और नाने भी अब समझ आया कि कैसे कुछ अंजान रिष्टे हमारी खुशी के मुखे को धूम धाम में बदल देते हैं पाँच तत्वों को साक्षी मान कर चार वेदों के पाठ से मंगल सुत्र की तीन गाठों में दो दिलों का एक होना शादी कहलाता है अन्बिलीवबल बिना जान पहचान के दो बड़े परिवारों ने मिलकर एक खुबसूरत नया रिष्टा बना डाला ये कोई आम वेडिंग नहीं ये है दे ग्रेट इंडियन फैमिली वेडिंग वेडिंग एंड सेलिब्रेशन कलेक्शन जी आर्टी च्वेलस शुब आरंभो का प्रारंग